sid portal पर trainee के पीआरएन में ब्लैंक आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करें, क्यों पीआरएन में ब्लैंक आ रहा है और कैसे ठीक होगा, ये सभी बातें आज हम डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में बताई गई किसी भी जानकारी को मिस मत करिएगा। बच्चों, आप सभी को पता है कि ITI के trainee का sid portal पर वेरिफिकेशन करना जरूरी है और वेरिफिकेशन प्रोसेस के कंप्लीट होते ही आपका पीआरएन जनरेट हो जाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि अगर आपका पीआरएन जनरेट नहीं हुआ है तो मतलब आपका जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो कहीं ना कहीं किसी न किसी लेवल पे पेंडिंग है। तो अब बच्चों वीडियो को बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे पीआरएन जनरेट करने का पूरा प्रोसेस तो बताऊंगा ही, साथ ही अगर आपके पीआरएन वाले सेक्शन में ब्लैंक या फिर इन प्रोसेस आ रहा है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है। तो पहले बात करते हैं पीआरएन के प्रोसेस की। क्या प्रोसेस है पीआरएन जनरेट करने का। इसमें सबसे पहले आपके रजिस्टर्ड mobile number और ईमेल आईडी पर लिंक आएगा, जिससे बच्चों आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। अब मान लीजिए अगर आपके पास लिंक नहीं आया है तो आपने जो ITI के फॉर्म में रजिस्टर्ड mobile number भरा था आप उससे डायरेक्टली भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अपनी ई केवाईसी करनी है। जैसे ही आप ई केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे तो फौरन आपका पीआरएन जनरेट हो जाएगा। अगर आपके पीआरएन में ब्लैंक लिखा आ रहा है तो उसका मतलब है कि आपने अभी तक अपनी ई केवाईसी कंप्लीट नहीं करी है। ई केवाईसी कंप्लीट करते ही आपके पीआरएन में ब्लैंक की जगह पे या तो पीआरएन जनरेट लिखा आ जाएगा या फिर पीआरएन इन प्रोसेस लिखा आ जाएगा। अब ये इन प्रोसेस क्यों लिखा आ रहा है और ये किस तरह से सॉल्व होगी, बच्चों इस टॉपिक पे हमने पहले ही एक वीडियो जो है आपको डिटेल में अवेलेबल करा दी है कि अगर आपका पीआरएन इन प्रोसेस दिखा रहा है तो वो कैसे और उसमें क्या करना है। आपको उस वीडियो का लिंक बच्चों डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और देखिए यहाँ पे भी आपको दिख रहा है। तो बच्चों वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी और वीडियो से आपकी कोई भी सहायता हुई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और ऐसे ही sid portal से और trainee verification related videos को देखने के लिए iti ke gyani को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।